नमस्ते दोस्तों, मैं Aarohi Aarohi के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। मैं लेकर के आई हूँ यहाँ पे मानसून स्पेशल kitchen tips. तो मानसून में जो हमारी चीज़ें ख़राब होती हैं, अक्सर वही ज़्यादा ख़राब होती है, दूसरे मौसम में ज़्यादा ख़राब नहीं होती। मेन आता है हमारा दरवाज़ा। हमारे घर के दरवाजे नहीं डराते, क्या आप लोगों के घर के दरवाजे डराते हैं? तो आज से नहीं डराएंगे। होता क्या है कि दरवाजे अक्सर सीढ़न से जंग लगते हैं, या तो वो लकड़ी के हैं तो फूल जाते हैं, तो वो आवाज़ करते हैं खोलते समय। तो यहाँ पे मोमबत्ती लगा दीजिए, आपके घरों के दरवाजे खोलते समय आप लोगों को नहीं डराएंगे। रातों को उठते हैं तो दरवाज़ा इतना आवाज़ करता है कि बच्चे और बड़े दोनों डर जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मोमबत्ती लगाइए, या तो मोमबत्ती नहीं है तो पाउडर लगाइए। कौन सा पाउडर? कोई भी पाउडर लगा लीजिए, जो आप लगाते हो नेचुरल वही पाउडर। स्पायर है तो भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बट अपने स्किन पर स्पायर पाउडर नहीं लगाइएगा। दूसरी टिप्स भी हमारी पाउडर को ही लेके है, चाहे आपके अलवेरा हो गया, चाहे वो सिंगारदान हो गया, तो वो अक्सर फूल जाते हैं, लकड़ी के होते हैं तो वो खुलते नहीं हैं। तो या तो संदूक है आपका लकड़ी का तो भी आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए अक्सर सामान निकालना होता है, जल्दी होता है, हम लोगों को कभी-कभी मिलते नहीं, कभी-कभी तो डांट भी पड़ जाते हैं। तो यहाँ पे करेंगे क्या कि ले लीजिए आप पाउडर, कोई भी पाउडर, और यहाँ पे अच्छे से लगा दीजिए। चम्मच के सहायता से मैंने लगा दिया, आप हाथों से भी लगा सकते हो इनमें। तो अब ये आसानी से खुलने लगेंगे, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। ये देखिए आराम से आपके दरवाजे, खिड़कियाँ और आपके संदूक वगैरह खुलेंगे। आप चावल को लेकर, चावल हमारे अक्सर साफ़ करके रख देते हैं, बरसात के दिनों में उनमें कीड़े मकोड़े पड़ जाते हैं और हमारे काम बढ़ जाते हैं। तो ये टिप कभी भी आप लोगों को कोई नहीं दिया है, नहीं होगी आप लोगों को पता। तो इसमें चावल में मिला देना तेल, कौन सा? सरसों का, बाकी कोई तेल नहीं लेना। एक किलो के लिए एक चम्मच तेल काफ़ी है और मिक्स करिए और इन्हें एक साल तक आपका चावल ख़राब नहीं होगा, कोई कीड़ा नहीं पड़ेगा। बिल्कुल अच्छे से बंद करिए ढक्कन, एयर टाइट डिब्बे में रखिए, देखिए अच्छे से रखिए, बंद कर दीजिए और ये सालों साल ख़राब नहीं होगा। अगली टिप है हमारी, इन डब्बों को हम फेंक देते हैं कचरा समझ के। जी हाँ, तो इनको मत फेंकिए, आपके kitchen के लिए, आपके बहुत सारी चीज़ों में ये काम आने वाले हैं। यहाँ तो मैं इनका एक दो ही यूज बताऊंगी। तो ये देखिए, कोई भी चम्मच होता है, कोई भी आपके छोटे-छोटे जो सामान होते हैं उनको हम रोज़ यूज़ नहीं करते। अगर करते भी हैं तो रात में कीड़े, छिपकलियाँ और काकरोच इनको टच किए होते हैं। हम अक्सर यूज़ करने से पहले इनको धुलते हैं तो टावल से पोंछते हैं, वो गीले हो जाते हैं और समय भी ज़्यादा लगता है। तो इस डिब्बे में पैक करके रखिए, आपके काम ईजी हो जाएंगे। आपके चम्मच वगैरह को कोई कीड़ा, कोई मक्खियाँ नहीं टच की होती और साफ़ सुथरा रहता है। अब इसी को लेकर के मैं एक और टिप दूंगी, मतलब इसी डिब्बे में, तो इनको खाली करके मैं बता देती हूँ।
तो यहाँ पे लेंगे केला। केला अक्सर ले आते हैं ज़्यादा, तो चार दिन के लिए इसे फ्रिज में आप स्टोर करके रख सकते हो, ज़्यादा नहीं। इस तरह से स्टोर करके फ्रिज में रख देना, चार दिनों के लिए आपका केला बिल्कुल फ्रेश रहेगा। या तो जो खाना गर्म करने वाला एल्युमिनियम फाइल आता है उसमें भी अपने केले को फोल्ड करके रख दोगे तो भी आपका केला ख़राब नहीं होगा। मुझे ये ज़्यादा टिप अच्छी लगती है, डिब्बे में बंद करके रख दो, चार दिन के लिए आपका केला बिल्कुल फ्रेश बना रहेगा। तो अगला आता है माचिस। माचिस अक्सर हमारा सिड़ जाती है बरसात के दिनों में, वो ख़राब हो जाती है। तो ये राखी का डिब्बा बचा था, मैंने इसमें रख दिया और ये ट्रांसपेरेंट होने के कारण इसमें दिखता भी रहता है कि हमारी माचिस यहाँ पे रखी है। आपके kitchen में कोई और भी जाएगा काम करने तो उन्हें चीज़ें अच्छे से मिल जाएंगी। तो ये दिखने में भी सुंदर लगता है। तो मैंने अपना यहाँ पे माचिस को स्टोर करके रखा हुआ है। नहीं तो आप डिब्बे में नहीं रखना चाहते हो तो कोई भी पॉलीथीन में माचिस को समेट के रखिए। माचिस को ऐसे मत रखिए, माचिस सिट जाती है। अब लेंगे हम दूसरी अगली टिप। पहले हम माचिस को जलाते हैं क्योंकि हमें मोमबत्ती जलानी है। मोमबत्ती का यहाँ पे काम आने वाला है हमारे अगली टिप में। तो देखिए मैं जला के दिखाती हूँ। एकदम माचिस हमारी बरसात में एक बार में ही जल जाएगी। अक्सर देखे होंगे कि माचिस सिड़ जाती है तो वो बार-बार जलानी पड़ती है। तो ये देखा, टच करते ही हमारी माचिस जल जाएगी। तो ये देखिए मैंने मोमबत्ती जला दिया, हमारी माचिस बिल्कुल नहीं सीढ़ी है। तो इस तरह से आप ज़रूर रखते ही होंगे, हमें पता है, बहुत लोगों को पता भी होगा, जिन्हें नहीं पता होगा उनको पता होगा वो क्या होगा हमारी वीडियो देख करके। तो यहाँ तक के लिए हमारी वीडियो देखने के लिए आप लोगों को दिल से thank you, शुक्रिया। तो वीडियो, हमारी मेहनत, हमारे चैनल आप लोगों को पसंद आते होंगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारी ऐसी ऐसी ही टिप देखने के लिए हमारे चैनल को। तो यहाँ पे टमाटर को स्टोर करेंगे लंबे समय तक के लिए। कभी-कभी टमाटर बहुत महंगे होते हैं और हम ले आते हैं और बाहर रखते हैं, सही ढंग से उन्हें नहीं रखते तो ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ पे अब हम लेंगे मोमबत्ती और मोमबत्ती के ऊपर टमाटर को, जैसे मैंने पहले आग दिखाया, थोड़ी सी आप आँच दिखा देना है टमाटर को, ज़्यादा नहीं कि टमाटर को भून देंगे, ऐसा नहीं, उस तरह से आँच को नहीं दिखाना, ठीक है। इस तरह से मोमबत्ती इसमें पिघलते हुए मोमबत्ती को डाल देना है, ना कि आप मोमबत्ती के ऊपर टमाटर को रख दिया, वैसा नहीं करना है, ठीक है। इस तरह से हाथों में मोमबत्ती लीजिए और दो तीन बूंद ही टमाटर के डंठल जहाँ होता है वहाँ पे, यहाँ पे देखिए इस सिरे पे लगा देनी है। होगा क्या कि अब टमाटर में जो मूवमेंट हो रहे हैं, पक रहे हैं, वो कम हो जाएंगे, वो ख़त्म हो जाएंगे, इससे हमारे टमाटर ख़राब नहीं होंगे। लेकिन इन्हें फ्रिज में स्टोर करना, तो देखिए अगर आप बच्चे को भेज रहे हो, टमाटर बच्चा आपके घर में है तो फ्रिज में वगैरह में आप लॉक लगा के रखो। अगर आप ऐसी कोई चीज़ रखे रहोगे तो बच्चा अपने से लेके खा सकता है, तो आप ध्यान दीजिएगा ज़रा। तो इनको आप अच्छे से धुल के ही सर्व करिए, टमाटर सलाद में यूज करिए, सब्जी में यूज करिए। पानी डालते ही मोमबत्ती जो है निकल जाती है ईजिली, कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन हाँ, यहाँ से धुल धुल के खाना है।
अब हमारा लहसुन इन दिनों में कीड़े लगने लगते हैं या तो ख़राब होने लगते हैं। गलती हमारी होती है, उन्हें आप प्लास्टिक के बोरी में रख देते हो या तो फिर पॉलीथीन में आपने लहसुन को ले आया मार्केट से और उसी तरह रख देते हो। ऐसा नहीं करना। इस तरह का थैला आप लोगों के पास बहुत होगा तो उसमें रख देना और आपके फ्रिज में अगर जगह है तो आप उसे फ्रिज में रख देना, ठीक है। तो अगर आपके घर में ज़्यादा लहसुन को स्टोर करना है तो इस तरह से मोमबत्ती के ऊपर लहसुन के जड़ को जला देना है, क्योंकि यहीं से मूवमेंट होता है और हमारे लहसुन ख़राब होने लगते हैं। तो इनको जला देंगे और इनको बुझा के ही स्टोर करना है, ना कि अच्छे से इनको जला दीजिए और बुझा दीजिए। इनमें आग लगी रहेगी, आप ध्यान नहीं दोगे, स्टोर कर दोगे तो हाथ से हो सकते हैं। आराम से अच्छे से लहसुन को स्टोर कर दें आप अपने पॉलीथीन में, यानी पॉलीथीन नहीं, थैले, कॉटन के थैले जो होते हैं ना, उसमें रखना, कॉटन के डिब्बे में। उम्मीद करती हूँ सारी टिप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूंगी अगली वीडियो में। Thank you.